नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To the point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में यूपी लेखपाल भर्ती के लिए सामान्य ज्ञान के अंतर्गत भारतीय अर्थव्यवस्था टॉपिक से टॉप पच्चीस प्रश्नों को देखेंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, यह आपकी यूपी लेखपाल भर्ती के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप लोग जरूर ध्यान से देखिए। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका जवाब बताइए। पूंजीवादी, साम्यवादी, स्वतंत्र या मिश्रित? तो इसका जवाब क्या है दोस्तों? इसका जवाब है भारत की जो अर्थव्यवस्था है वह मिश्रित अर्थव्यवस्था है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों बात यह उठता है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते किसे हैं, तो आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। जब किसी अर्थव्यवस्था पर गवर्नमेंट का और निजी उद्योगपति दोनों का सह अस्तित्व होता है तो उसे हम मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। जैसे भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की बात करते हैं। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं? जब अर्थव्यवस्था अमीर व्यक्ति के हाथों में होती है, अर्थात प्राइवेट सेक्टर के कंट्रोल में होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। जैसे दोस्तों अमेरिका की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो अमेरिका की अर्थव्यवस्था पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। तो इसको ध्यान रखिएगा। इस प्रश्न में आपसे पूछा गया था कि भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है, तो इसका जवाब है दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, आप लोग इसका आंसर जरूर बताइए। बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें, यहां पर दोस्तों आपको बताना है कि बंद अर्थव्यवस्था में क्या होता है। ऑप्शन है मुद्रा आपूर्ति पूर्णतः नियंत्रित होती है, घाटे की वित्त व्यवस्था होती है, केवल निर्यात होता है, ना तो निर्यात ना ही आयात होता है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि बंद अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, तो ध्यान से आप लोग सुन लीजिए। जब कोई देश इतना सक्षम हो जाए कि उसे कोई भी चीज़ बाहर से ना तो आयात करना पड़े और ना ही निर्यात करना पड़े, तो उसे क्या कहते हैं? उसे बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं। तो यहाँ पे आपका दोस्तों डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ना तो निर्यात और ना ही आयात। तो बंद अर्थव्यवस्था में दोस्तों ना तो निर्यात होता है और ना ही आयात होता है। यहाँ पे आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है, आपको बताना है। ऑप्शन है प्राकृतिक संसाधन, पूंजी निर्माण, बाजार का आकार या उपयुक्त सभी। देखिए दोस्तों, किसी भी देश का जो आर्थिक विकास होता है वह उसके प्राकृतिक संसाधनों पर भी निर्भर करता है, पूंजी के निर्माण पर भी निर्भर करता है, बाजार के आकार पर भी निर्भर करता है। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ए बी सी यहाँ पे तीनों ऑप्शन सही हैं। किसी भी देश का आर्थिक विकास दोस्तों प्राकृतिक संसाधनों के साथ साथ पूंजी निर्माण और बाजार के आकार पर भी निर्भर करता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसका आंसर आप लोग जरूर बताइए। भारत की कुल श्रम शक्ति का कितना प्रतिशत भाग कृषि में लगा हुआ है, आपको बताना है। ऑप्शन है तिरालीस प्रतिशत, उनचास प्रतिशत, चौवन प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत। यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है दोस्तों, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए।
देखिए दोस्तों, भारत की कुल श्रम शक्ति का कितना प्रतिशत भाग कृषि में लगा है आपको यह बताना है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा चौवन प्रतिशत। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, कुल श्रम शक्ति का चौवन प्रतिशत भाग कृषि में लगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, जो भारत है, भारत एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ के ज़्यादातर लोग कृषि के जरिए अपना घर चलाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों चौवन प्रतिशत श्रम शक्ति जो है वह कृषि में लगा हुआ है। दोस्तों अगर यहाँ पे आपसे पूछा जाए कि भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितने फीसदी भाग पर कृषि की जाती है, इस प्रकार का प्रश्न पूछे तो आप कहेंगे इक्यावन प्रतिशत, मतलब कि इक्यावन प्रतिशत भागों पर कृषि की जाती है। ठीक है, अगर आपसे यह पूछा जाए कि कितने प्रतिशत भागों पर चारागाह है, तब आप कहेंगे लगभग चार प्रतिशत भागों पर जो है चारागाह है। ठीक है, और पूछा जाए कि भारत के क्षेत्रफल का, भारत के कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भागों पर वन है, तो आप कहेंगे कुल इक्कीस प्रतिशत भागों पर वन है। ठीक है, इसे भी ध्यान रखिएगा। और कितने प्रतिशत भागों पर भूमि बंजर है, तो आप कहेंगे चौबीस प्रतिशत भागों पर जो है बंजर भूमि है। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे आपका सी ऑप्शन केवल सही है। अगला प्रश्न है, अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण क्या है, आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, स्वैच्छिक निष्क्रियता या आय में असमानता या सांस्कृतिक गतिविधियों का अभाव या लोगों में बुद्धि का अभाव। यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों कि अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण क्या है, तो यहाँ पे आपका जवाब हो जाएगा आय में असमानता। देखिए दोस्तों, अल्प विकसित देशों में गरीबी का जो मुख्य कारण होता है वह होता है आय में असमानता। यहाँ पे बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, इसे ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसका आंसर आप लोग जरूर बताइए। भारत के किस राज्य में गरीबी का प्रतिशत सबसे अधिक है, आपको बताना है। ऑप्शन है बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड। यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको गरीबी का प्रतिशत सबसे अधिक कहाँ है यह बताना है, तो आपका सही जवाब क्या होगा, छत्तीसगढ़ राज्य में। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ राज्य में गरीबी का जो प्रतिशत है सबसे अधिक है। कितना प्रतिशत है दोस्तों, तो आपका जवाब होगा सैंतालीस पॉइंट नौ प्रतिशत, मतलब सैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत है। बिहार राज्य की बात करें तो बिहार में दोस्तों ध्यान रखिएगा इकतालीस दशमलव तीन प्रतिशत है। और उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा में दोस्तों आपका जो प्रतिशत है वह पैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत है। ठीक है, और झारखंड राज्य की बात करें तो झारखंड में दोस्तों बयालीस दशमलव चार प्रतिशत है, इसको ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे आपका जो है सी ऑप्शन केवल सही है, छत्तीसगढ़ राज्य। चलिए अगला प्रश्न अब हम देखेंगे, निम्नांकित में से कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है? ऑप्शन है आपके सामने केंद्रीय मंत्रिमंडल, लोकसभा, राज्यसभा या नीति आयोग। आप लोग कमेंट करके बताइए आपका यहाँ पे सही जवाब क्या है। देखिए दोस्तों, भारत में गरीबी रेखा का जो निर्धारण करता है वह है नीति आयोग। नीति आयोग, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
नीति आयोग का पहले नाम क्या था दोस्तों? योजना आयोग नाम था, लेकिन अब योजना आयोग का नाम बदल करके नीति आयोग कर दिया गया है। ठीक है, नीति आयोग का फुल फॉर्म, नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? National institution for transforming India होता है। ठीक है, हिंदी में इसे क्या कहते हैं? हिंदी में दोस्तों इसे राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान कहते हैं। और इसकी स्थापना कब की गई थी अगर यह पूछा जाए तो आप कहेंगे एक जनवरी को इसकी स्थापना की गई। ठीक है, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को इसकी स्थापना की गई थी। तो इसके बारे में आप लोग ये जानकारी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न हम देखेंगे, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। किस राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का इथियोपिया कहा जाता है? तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका सही जवाब होगा मध्य प्रदेश राज्य। मध्य प्रदेश राज्य का एक श्योपुर जिला है जिसे जो है भारत का इथियोपिया कहा जाता है कुपोषण के कारण। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम ग्रामीण भारत में गरीबी दूर करने हेतु था? ऑप्शन है I R D P, TRYSEM, N R E P या फिर ये सभी। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों पहले आप लोग इसके बारे में डिटेल में देख लीजिए। I R D P क्या होता है? I R D P का मतलब होता है इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसका फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। देखिए दोस्तों I R D P जो है यह दो अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी को देश भर में लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी को देश भर में इसे लॉन्च किया गया था। यह एक ग्रामीण विकास कार्यक्रम है दोस्तों। ठीक है, तो I R D P एक ग्रामीण विकास कार्यक्रम है, इसको ध्यान रखिएगा। ट्राइसम की बात करते हैं दोस्तों, तो ट्राइसम का फुल फॉर्म क्या होता है? Training of rural youth for self employment. ठीक है, हिंदी में इसे क्या कहते हैं? स्वरोजगार के लिए ग्रामीण युवाओं का प्रशिक्षण। तो बी ऑप्शन भी आपका यहाँ पे सही है, यह भी जो है ग्रामीण विकास से संबंधित है। ठीक है, और एन आर ई पी की बात करते हैं, एन आर ई पी के फुल फॉर्म क्या होता है? नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम। ठीक है, तो यह भी दोस्तों एक ग्रामीण विकास कार्यक्रम से संबंधित है गरीबी दूर करने के लिए। तो सी ऑप्शन भी यहाँ पे सही है। यहाँ पे दोस्तों ए बी सी तीनों ऑप्शन सही है, यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ये सभी। ठीक है, ये सभी दोस्तों ग्रामीण विकास कार्यक्रम से संबंधित है, भारत में गरीबी दूर करने के लिए ये जो है कार्यक्रम चलाए गए थे। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य था। अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? क्या शहरी गरीबी दूर करना, या अल्पसंख्यक को उन्नत करना, या अनुसूचित जातियों के जीवन स्तर सुधारना, या गरीबों में सबसे अधिक गरीब की मदद करना। तो यहाँ पे सही जवाब क्या है दोस्तों आप लोग बताइए। अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य दोस्तों क्या था? अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य था गरीबों में सबसे अधिक गरीब की मदद करना। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपका क्या सही हो जाएगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करें दोस्तों अंत्योदय कार्यक्रम की, तो पच्चीस दिसंबर दो हज़ार को यह लॉन्च किया गया था। कब किया गया था? पच्चीस दिसंबर सन दो हज़ार को यह लॉन्च किया गया था और सबसे पहले दोस्तों यह राजस्थान में लागू हुआ था। तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न हम देखेंगे, मानव विकास रिपोर्ट कौन जारी करता है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है U N C T A D या एशियन या आई बी आर डी या यू एन डी पी। तो आप लोग बताइए यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है, मानव विकास रिपोर्ट कौन जारी करता है। यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। देखिए दोस्तों जो यू एन डी पी है ये मानव विकास रिपोर्ट जारी करता है। ठीक है, यू एन डी पी की बात करें दोस्तों तो इसकी स्थापना कब की गई थी? यू एन डी पी की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? यू एन डी पी का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। क्या होता है? United Nations Development Programme. Hindi में इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम कहते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न दोस्तों आप लोग ध्यान से देखते चलिए, ये सभी प्रश्न आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास सूचकांक का माप नहीं है? यहाँ पे बताना है कौन सा मानव विकास सूचकांक का माप नहीं है। ऑप्शन है जीवन प्रत्याशा, लिंग अनुपात, साक्षरता दर या सकल नामांकन। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दोस्तों लिंग अनुपात जो है ये मानव विकास सूचकांक का माप नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन सही है, जीवन प्रत्याशा, साक्षरता दर और सकल नामांकन, ये तीनों दोस्तों मानव विकास सूचकांक के माप होते हैं, लेकिन लिंग अनुपात जो है इसका माप नहीं होता है। यहाँ पे दोस्तों आपका क्या सही है? बी ऑप्शन बिल्कुल आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है? आपको यह बताना है कि वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है। ऑप्शन है I B R D, I M F या यू एन डी पी या डब्ल्यू टी ओ। तो आप लोग बताइए यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है। देखिए दोस्तों यहाँ पे बताना है कि वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है, तो यह जवाब है I B R D. I B R D का जो है ये वार्षिक प्रकाशन होता है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट। ठीक है, आई बी आर डी की बात करें दोस्तों तो आई बी आर डी का फुल फॉर्म होता है International Bank for Reconstruction and Development. Hindi में दोस्तों इसे क्या कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक कहते हैं। ठीक है, तो आई बी आर डी के बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों, अगर यह पूछा जाए आई बी आर डी की, तो उन्नीस सौ चौवालीस में इसकी स्थापना हुई थी, इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। ठीक है, I am F की बात करते हैं दोस्तों, I am F की, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना भी दोस्तों उन्नीस सौ चौवालीस में की गई थी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड होता है। I am F का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड होता है। हिंदी में इसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कहते हैं। ठीक है, I am F का मुख्यालय कहाँ है अगर यह पूछा जाए तो आप कहेंगे वाशिंगटन डी सी में है। ठीक है, कहाँ है? वाशिंगटन डी सी में इसका मुख्यालय है। बात करेंगे दोस्तों डब्ल्यू टी ओ की, तो डब्ल्यू टी ओ के बारे में ध्यान रखिएगा, इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में दोस्तों इसे विश्व व्यापार संगठन कहते हैं और इसकी स्थापना दोस्तों एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी। तो ये जानकारी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न अब हम देखेंगे।
अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या है? कृषि क्षेत्र है या सेवा क्षेत्र या उद्योग क्षेत्र या व्यापार क्षेत्र? तो यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या होगा? आपका सही जवाब होगा दोस्तों सेवा क्षेत्र। भारत की राष्ट्रीय आय का जो प्रमुख स्रोत होता है दोस्तों वह क्या होता है? सेवा क्षेत्र होता है। सेवा क्षेत्र के अंतर्गत क्या क्या आता है? परिवहन आता है, संचार आता है, बैंक आता है। ये सभी दोस्तों परिवहन, संचार, बैंक, ये तीनों दोस्तों सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ की स्थापना कब हुई थी, यह प्रश्न पूछा गया है। तो इसका जवाब आप लोग बताइए, सही जवाब क्या है? सी एस ओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन या उन्नीस सौ छप्पन? तो यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब होगा दोस्तों यहाँ पे उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना दो मई उन्नीस सौ इक्यावन को की गई थी, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, दो मई उन्नीस सौ इक्यावन को इसकी स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, इसको ध्यान रखिएगा। सी एस ओ का मुख्यालय कहाँ है? सी एस ओ का मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली में है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है, किसके द्वारा अनुमानित होती है आपको बताना है। योजना आयोग द्वारा, वित्त मंत्रालय द्वारा, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब होगा दोस्तों सी ऑप्शन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान या अनुमानित होती है। ठीक है, राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया जाता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। यहाँ पे सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। इसकी स्थापना दोस्तों बता चुके हैं, दो मई उन्नीस सौ इक्यावन को इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न दोस्तों आप लोग ध्यान से देखते चलिए। निम्न में से किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है आपको बताना है। ऑप्शन है गोवा, पंजाब, महाराष्ट्र, गुजरात। आप लोग बताइए आपका यहाँ पे सही जवाब क्या है। देखिए दोस्तों गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। गोवा राज्य के बारे में बात करें दोस्तों तो पुर्तगालियों ने गोवा पर चार सौ पचास सालों तक शासन किया था। कितने सालों तक? चार सौ पचास सालों तक पुर्तगालियों ने गोवा पर शासन किया था और उन्नीस दिसंबर उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को गोवा आजाद हुआ था पुर्तगालियों से। ठीक है, कब आजाद हुआ था? उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को पुर्तगालियों से गोवा आजाद हुआ था। तो इसके बारे में आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्य ह्रास किसके बराबर होता है आपको बताना है। ऑप्शन है प्रति व्यक्ति आय, निवल राष्ट्रीय उत्पाद, वैयक्तिक आय या सकल घरेलू उत्पाद। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्य ह्रास जो होता है ये निवल राष्ट्रीय उत्पाद के बराबर होता है। निवल राष्ट्रीय उत्पाद को दोस्तों एन एन पी कहते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। एन एन पी बराबर होता है निवल राष्ट्रीय उत्पाद। एन एन पी का फुल फॉर्म क्या होता है? नेट नेशनल प्रोडक्ट होता है, इसको ध्यान रखिएगा। क्या होता है? नेट नेशनल प्रोडक्ट होता है एन एन पी का फुल फॉर्म। और बात करें दोस्तों सकल राष्ट्रीय उत्पाद की, तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद को क्या कहते हैं? जी एन पी कहते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। क्या कहते हैं? सकल राष्ट्रीय उत्पाद को जी एन पी कहते हैं। जी एन पी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। क्या होता है? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, हिंदी में सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर जरूर बताइए। भारत में किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state bank, central bank of India या बैंक ऑफ इंडिया। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है? सही जवाब है भारतीय रिजर्व बैंक को बैंकों का बैंक कहा जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक की बात करें दोस्तों तो इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को की गई थी। कब की गई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय दोस्तों मुंबई में है, इसको याद रखिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, आर बी आई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपको बताना है। ऑप्शन है दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है? आर बी आई का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। यहाँ पे आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आर बी आई के बारे में बता चुके हैं दोस्तों, इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है। वर्तमान में बात करें दोस्तों कि आर बी आई का गवर्नर कौन है, तो आपका जवाब होगा शक्तिकांत दास। ये जो है वर्तमान में आर बी आई के गवर्नर हैं। इनका जो कार्यकाल है वह कब तक है? दो हज़ार चौबीस तक इनका कार्यकाल है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। भारत में करेंसी नोट जारी करता है कौन? जारी करता है आपको बताना है। ऑप्शन है वित्त मंत्रालय, वित्त सचिव, भारतीय स्टेट बैंक या भारतीय रिजर्व बैंक। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब होगा भारत में करेंसी नोट जो जारी करता है वह है भारतीय रिजर्व बैंक। यहाँ पे दोस्तों आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आर बी आई जो है दोस्तों यह करेंसी नोट जारी करता है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पैंतीस में इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न देखेंगे, दस रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? आप लोग बताइए। वित्त सचिव, वित्त मंत्री, गवर्नर भारतीय स्टेट बैंक या गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों दस रुपए के नोट पर दस रुपए के नोट पर भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। यहाँ पे दोस्तों आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का हस्ताक्षर दस रुपए के नोट पर होता है। बात करें दोस्तों एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है, तो एक रुपए के नोट पर दोस्तों वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है, इसको ध्यान रखिएगा। एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है। और एक रुपए का नोट कौन जारी करता है, तो इसका जवाब है दोस्तों वित्त मंत्रालय जारी करता है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में करेंसी प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है आपको बताना है। ऑप्शन है देवास, नीमच, होशंगाबाद, गुना। यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब होगा मध्य प्रदेश में करेंसी प्रिंटिंग प्रेस देवास में है। ठीक है, कहाँ स्थित है? देवास में स्थित है, इसको याद रखिएगा। मध्य प्रदेश की बात करें दोस्तों तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। ठीक है, और मध्य प्रदेश की जो सीमाएं हैं दोस्तों किन राज्यों से लगती हैं? तो कुल पांच राज्यों से लगती हैं, इसको ध्यान रखिएगा। यहां से प्रश्न पूछा जाता है कौन कौन से राज्य से? उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान। इन पांच राज्यों से दोस्तों मध्य प्रदेश की सीमा लगती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं आपको बताना है। ऑप्शन है बारह, तेरह, चौदह या पंद्रह। यहाँ पे दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब होगा भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कुल पंद्रह भाषाएं मुद्रित होती हैं। इसको ध्यान रखिएगा, पिछले भाग पर कुल पंद्रह भाषाएं होती हैं और वैसे नोटों पर कुल दोस्तों सत्रह भाषाएं मुद्रित होती हैं, जिनमें से हिंदी और इंग्लिश जो दो भाषाएं होती हैं ये जो है सामने की तरफ होती हैं। ठीक है, बाकी पंद्रह भाषाएं जो होती हैं वो नोटों के पिछले भागों पर मुद्रित होती हैं और हिंदी और इंग्लिश जो है सामने के भागों पर मुद्रित होती हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है नाबार्ड, एस बी आई, आई सी आई सी आई या फिर ऑप्शन है यू बी आई। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब होगा दोस्तों एस बी आई। भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन है? एस बी आई होता है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होता है। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचपन में हुई थी, एस बी आई की स्थापना, इसको ध्यान रखिएगा। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय दोस्तों मुंबई में है। ठीक है, एस बी आई का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका यहाँ पे पूरा पच्चीस प्रश्न पूरा कंप्लीट हो गया। यह वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। अच्छा लगा है दोस्तों तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।